अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to my YouTube channel. I hope you are all well today. I am your teacher Eman. आज मैं mathematics 9th स्टैंडर्ड की 1.3 का क्वेश्चन नंबर 5 का पार्ट 5 सॉल्व करने लगी हूँ और आपने क्वेश्चन को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना है ताकि आपकी ड्यूरिंग क्वेश्चंस कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। Before start today topic, please like, subscribe and press bell icon button. चलें हम बढ़ते हैं हम आज के टॉपिक की तरफ।
exercise 1.3 9thclass की आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ। उसके मैंने क्वेश्चन नंबर 4 तक मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। आज क्वेश्चन नंबर 5 का मैंने पार्ट नंबर 5 को सॉल्व करना है। यहाँ मेरे पास जो क्वेश्चन है, जो स्टेटमेंट गिवन है वो सी माइनस बी ब्रैकेट में है plus A is equal to C plus, फिर हमारे पास में स्मॉल ब्रैकेट्स है ए माइनस बी। अब पहले मैं लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करूंगी, उसके बाद मैंने राइट हैंड साइड को सॉल्व करना है और ये दोनों साइड्स का जो आंसर है वो क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। देखिए मैंने सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड ली है। लेफ्ट हैंड साइड क्या है मेरी, सी माइनस बी ब्रैकेट में है प्लस ए। अब मैंने सबसे पहले ये सी माइनस बी जो ब्रैकेट में गिवन है इसे सॉल्व करना है। मेरे पास जो सी मैट्रिक्स है वो क्या है, minus one zero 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 minus two three one one two. यहाँ देखिए मेरे पास 3 रोज हैं और 3 कॉलम्स हैं। फिर मैंने इसमें से माइनस या सब्ट्रैक्ट करना है किसे, बी मैट्रिक्स को। वो क्या है मेरे पास 1 माइनस वन वन टू माइनस टू टू थ्री वन थ्री। यहाँ भी 3 रोज है और 3 क्या है मेरे पास कॉलम्स हैं। मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी कि हमारे पास रोज और कॉलम्स अगर इक्वल होंगे और सेम दोनों के ऑर्डर्स होंगे तो हम उन्हें सब्ट्रैक्ट और ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज हम उन्हें सब्ट्रैक्ट और ऐड नहीं कर सकते। और इसके बाद मैंने सेम ए मैट्रिक्स को राइट कर दिया। अब मैंने इन दोनों matrices को सॉल्व करना है। मैंने इस वाले matrices में से इस वाले matrices की एंट्रीज को क्या करना है, माइनस करना है। देखिए ये फर्स्ट एंट्री है मेरे पास और इस मैट्रिक्स की फर्स्ट एंट्री क्या है मेरे पास 1 और यहाँ क्या है माइनस वन। मैंने माइनस वन में से इस वाले 1 को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट। ये देखिए माइनस का साइन है, ये देखिए माइनस वन ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई। देखिए माइनस प्लस माइनस, तो यहाँ क्या आएगा माइनस वन। अब मैंने सेकंड एंट्री में से सेकंड एंट्री को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, तो 0। अभी हमारे पास क्या है, माइनस है। अब ये भी माइनस है, माइनस को हमने मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, माइनस के साथ, तो माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ क्या हो गया 0 प्लस 1। थर्ड एंट्री हमारे पास क्या है 0 और यहाँ क्या है हमारे पास 1 थर्ड एंट्री पर, तो यहाँ क्या है माइनस माइनस प्लस माइनस, तो यहाँ क्या आएगा? ज़ीरो माइनस वन। अब हम फोर्थ एंट्री की तरफ आते हैं, वो हमारे पास क्या है? ज़ीरो, इसमें से हमने फोर एंट्री यहाँ पे किया है टू, इसे सब्ट्रैक्ट करें तो प्लस, देखिए जिसके साथ कोई साइन नहीं होता उसके साथ क्या साइन होता है आपका? प्लस, तो प्लस माइनस माइनस, तो जीरो में से हमने सब्ट्रैक्ट क्या करना है? माइनस टू, फिर हमारे पास माइनस टू है, यहाँ पे माइनस टू है, देखिए माइनस और माइनस क्या होगा? Minus minus plus. Dear students, अगर दोनों साइन सेम हो, जैसे माइनस माइनस या प्लस प्लस, तो हमने क्या करना होता है? मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में उन्हें ऐड करना होता है। अगर दोनों साइन क्या होंगे हमारे डिफरेंट होंगे तो वहाँ क्या आएगा हमारा साइन माइनस का, तो ये दोनों सेम साइन है तो यहाँ क्या आएगा? प्लस। तो देखिए माइनस टू प्लस टू। इसी तरह थ्री के साथ हमने माइनस किया है टू को, तो माइनस टू क्या हो गया हमारा? थ्री माइनस प्लस माइनस, तो थ्री माइनस टू, तो वन के साथ हम करेंगे तो वन माइनस थ्री, क्योंकि दोनों साइन डिफरेंट, ये प्लस और ये माइनस, प्लस माइनस माइनस, तो वन माइनस थ्री, तो वन यहाँ भी साइन डिफरेंट है दोनों के दोनों, तो माइनस आएगा, तो one minus one, two minus three. ये देखिए मैंने तमाम एंट्रीज में से इन तमाम एंट्रीज को सब्ट्रैक्ट किया है। तो देखिए अब यहाँ आप देखिए गाइस कि माइनस वन और माइनस वन क्या होंगे हमारे? माइनस टू के इक्वल। देखिए इसे मैं आपको यहाँ सॉल्व करके दिखाती हूँ। देखिए माइनस वन और माइनस वन, सपोज हमारे पास वन लाइन्स किसकी है? माइनस की है, और यहाँ भी हमारे पास कितनी लाइन्स है? माइनस की। तो ये हम चॉकलेट्स ले ले सकते हैं कि ये भी माइनस की चॉकलेट्स हैं, ये भी माइनस की चॉकलेट्स हैं। अब हमारे पास टोटल माइनस की चॉकलेट्स कितनी हो गई हैं? टू। तो माइनस टू चॉकलेट्स हमारे पास गिवन है। तो सेम वही रूल हमने अप्लाई करना है कि यहाँ पर हम जब सब्ट्रैक्ट करते हैं या प्लस करते हैं तो हमने कौन सा रूल अप्लाई करना है कि अगर दोनों साइन सेम होंगे तो हमने उन दोनों एंट्रीज को ऐड करना है। अगर दोनों साइन डिफरेंट होंगे तो हमने ग्रेटर एंट्री में से लोअर एंट्री को क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है। देखिए दोनों एंट्री सेम है तो क्या होगी हमारा minus one minus one minus two, zero plus one, तो क्या होगा हमारा plus one, zero minus one. अब यहाँ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि देखिए ये जीरो प्लस वन, तो देखिए जीरो की कोई इतनी वर्थ नहीं होती जब हम प्लस कर रहे होते हैं तो ये देखिए सिर्फ प्लस वन, तो ये वैल्यू वैल्यू हमने एज इट इज लिखनी है प्लस वन। तो यहाँ भी जीरो की कोई वैल्यू नहीं है। जब हम प्लस या माइनस करते हैं तो जीरो की कोई वैल्यू नहीं होती, लेकिन मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के अंदर जीरो क्या होता है? वैल्यूएबल होता है। तो हम यहाँ जीरो की कोई वैल्यू नहीं, तो यहाँ क्या आएगा? माइनस वन। देखिए जीरो माइनस टू, तो यहाँ क्या है? जीरो का हमने निग्लेक्ट किया है तो माइनस टू, माइनस टू में से प्लस टू गया है। देखिए दो में से दो एंट्रीज को हमने क्या कर दिया? सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो हमारे क्या आएगा आंसर? जीरो। प्लस थ्री में से हमने माइनस टू कर दिया। देखिए इसको वही हमने रूल करना है कि हमारे पास प्लस की थ्री एंट्रीज हैं और दो एंट्रीज हमारे पास किसकी है? माइनस की है। तो plus minus cancel, plus minus के साथ कैंसिल हो तो हमारे पास कितने प्लस रह गए हैं? वन। तो ये क्या आ गया हमारे पास? प्लस वन। देखिए यहाँ गया वन माइनस थ्री, तो हमारे पास कितनी एंट्रीज हैं? माइनस की थ्री और प्लस की कितनी है? वन। तो ये वन एंट्री प्लस की है, तो ये कैंसिल हो गए, तो हमारे पास कितने बच गए? Minus two. सेम इसी रूल से आपने तमाम एंट्रीज को प्लस और माइनस करा तो ये माइनस टू आ गया हमारे पास।
अब वन में से वन गया तो हमारे पास क्या आया? ज़ीरो। टू में से माइनस थ्री को हम माइनस करेंगे तो क्या होगा? दो प्लस की है और तीन क्या है हमारे पास? माइनस की। तो दो प्लस की और दो माइनस की एंट्रीज क्या होंगी? कैंसिल हो जाएगी, तो हमारे पास माइनस वन क्या बच जाएगा? ओनली। अब हमने क्या करना है, इस वाले matrices को सिंप्लीफाई करने के बाद हमने ए मैट्रिक्स के अंदर इसे क्या करना है? ऐड करना है। अब हमने फर्स्ट एंट्री को सेम इसी रूल के मुताबिक फर्स्ट में, सेकंड को सेकंड, थर्ड को थर्ड में ऐड करना है, फोर को फोर, फाइव को फाइव में, सो ऑन। फिर हमने किया minus two plus one, one plus two, minus one plus three, minus two plus two, zero plus three, one plus one, minus two plus one, zero plus minus one, minus one plus zero. अब ये देखिए माइनस टू में से हमने वन क्या किया, ऐड किया तो क्या आ गया? Minus one. One plus two कितना हो गया हमारे पास? Three. Minus one plus three कितना हो गया हमारे पास? टू। टू में से हमने प्लस टू में से माइनस टू को हमने सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास क्या एंट्री आएगी? Zero. Zero plus three three, one one two, minus two में से वन को क्या किया, ऐड किया तो माइनस वन, या माइनस वन और minus one plus one is equal to minus one. This is our left hand side of this question. Now we solve the right hand side of this question.
अब डियर students हम राइट हैंड साइड को सॉल्व करने लगे हैं। Right hand, right hand side हमारी क्या है? C plus into A minus B और ब्रैकेट क्लोज। पहले हमने क्या करना है, हमने इस ब्रैकेट को सॉल्व करना है। हमने यहाँ सी मैट्रिक्स को राइट किया है plus A matrix minus B का मैट्रिक्स। अब हमने वही रूल अपना, अपनाना है। हमने वन में से वन को, टू में से माइनस वन में से माइनस करना है, थ्री में से वन को, और सेम ऐसे ही तमाम एंट्रीज को जो इस matrices की हैं हमने इस सेकंड मैट्रिक्स में से क्या करनी है, सब्ट्रैक्ट करनी है। देखिए मैंने यहाँ सबको सब्ट्रैक्ट किया है। सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो रिजल्ट ऑब्टेन हुआ है वो क्या है, one minus one zero, two minus two zero, one minus three minus two, two plus one is equal to three, three plus two five, minus one minus one minus two. Same as it is मैंने इन्हें सॉल्व किए। अब यहाँ देखिए मेरे पास मैट्रिक्स ए है और ये ए माइनस बी का क्या है, रिजल्ट है। तो मैंने माइनस वन जीरो जीरो में से zero minus two three one one two में से इन एंट्रीज में से मैंने जो हमारा ए माइनस बी का रिजल्टेंट मैट्रिक्स आया है उसे क्या करना है, आपने ऐड करना है। देखिए मैंने फर्स्ट एंट्री को फर्स्ट में, सेकंड को सेकंड एंट्री में, थर्ड को थर्ड एंट्री में, सो ऑन, ऐसे ही मैंने तमाम एंट्रीज को इस मैट्रिक्स की तमाम एंट्रीज में क्या करना है, ऐड करना है। ये देखिए मैंने सबको ऐड किया है। ऐड करने के बाद मुझे जो रिजल्ट ऑब्टेन हुआ है वो क्या हुआ है, minus one three two zero three two minus one minus one minus one, जो हमारा इक्विवेलेंट किसकी है, C minus B plus A matrix के। तो hence prove that left hand side is equal to right hand side. Dear students, उम्मीद है कि आज का क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ है। अगर ड्यूरिंग लेक्चर कोई भी आपको थोड़ी सी दिक्कत या मुश्किल पेश आई है और आपका कोई भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video.